अब क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं दो पॉइंट तीन का तीन नंबर क्वेश्चन, जो प्रश्नावली दो पॉइंट तीन से लिया गया क्वेश्चन है। कहता है एक फलन एफ एक्स बराबर दिया है टू एक्स माइनस फाइव द्वारा परिभाषित है, निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है। तो निम्नलिखित का मान ज्ञात करना है तो हल लिखिए। यहाँ सबसे पहले हम लोग मान ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ दिया है, क्या दिया है, f x equal to two x minus five दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ आप रखिए, क्या रखिएगा, आप फर्स्ट में कह रहा है, फर्स्ट में कहता है कि एफ जीरो रख करके देखिए, जीरो का मान निकालिए। तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ जीरो करिए, तो जीरो माइनस फाइव बराबर क्या हो जाएगा, फाइव हो जाएगा, होगा ना। तो ये ऑप्शन एक का आंसर हो जाएगा। अब ऑप्शन दो में आइएगा तो ऑप्शन दो में कहता है एफ सेवन रखिए, तो जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ सेवन रखिए, सेवन माइनस फाइव कितना हो जाएगा, अब देखिए तो सात दूना चौदह में से पाँच गया, कितना हो जाएगा, ये इसका सही उत्तर हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। आप चलिए ऑप्शन तीन में चलिए, ऑप्शन तीन में है एफ और माइनस थ्री में है, तो यहाँ दो गुणे, यहाँ देखिए एक्स है तो यहाँ माइनस थ्री रखिए और माइनस में फाइव है तो यहाँ हो जाएगा माइनस तीन दूना माइनस छः और माइनस फाइव कितना हो जाएगा माइनस ग्यारह। ये आपका सही उत्तर है, हंड्रेड परसेंट सही उत्तर है, ये आप बनाइए, जानिए। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर चार देखते हैं और देखते हैं ये कहता है फलन टी से सेल्सियस तापमान का फॉरेन फॉरेनहाइट तापमान में प्रतिचित्रण करता है। तो यहाँ देखिएगा टीसी बराबर दिया है nine C by five plus बत्तीस द्वारा परिभाषित है, तो निम्नलिखित का मान ज्ञात कीजिए। तो ऑप्शन एक दो तीन चार, चार गो ऑप्शन है, चारों ज्ञात आपको करना है। सॉल्व में आपको टीसी पर दिया हुआ है nine C by five plus बत्तीस, ये दिया हुआ है। आप ऑप्शन एक बनाइएगा तो एक में देखिए क्या दिया है, ऑप्शन एक बनाइएगा, ऑप्शन एक में दिया है टी जीरो, तो यहाँ हो जाएगा नाइन गुणे जीरो बाई फाइव प्लस बत्तीस, तो ये कितना हो जाएगा जीरो बटा फाइव प्लस बत्तीस बराबर बत्तीस आएगा इसका आंसर, इसका आंसर बत्तीस हो जाएगा। आप देखिए ऑप्शन नंबर दो देखिए, ऑप्शन नंबर दो में दिया है टी अट्ठाईस, तो जहाँ सी है वहाँ अट्ठाईस करते जाइए, तो यहाँ दीजिएगा नाइन गुणे अट्ठाईस बटा फाइव माइनस बत्तीस, माइनस है प्लस में है, प्लस में है तो इसको गुणा कर लीजिए, तो गुणा करिएगा तो कितना हो जाएगा आठ नवा बहत्तर के दो और नौ दूनी अठारह, अठारह और दो बीस पाँच पच्चीस, पच्चीस हो जाएगा बटा पाँच हो जाएगा प्लस बत्तीस हो जाएगा, प्लस बत्तीस हो जाएगा। तो आप लघुत्तम ले लो, इसका लघुत्तम ले लो तो हो जाएगा पाँच, ये हो जाएगा आपका दो बावन हो जाएगा प्लस पाँच से ले लोगे बत्तीस में लघुत्तम तो पाँच दूना दस के जीरो और पाँच तीन पंद्रह एक सोलह, एक सौ साठ हो जाएगा, एक सौ साठ में अब यहाँ आ जाइए, एक सौ साठ हो जाएगा तो एक सौ साठ में कितना हो जाएगा आपका? एक सौ साठ में जोड़ दीजिए, ज़ीरो दो का दो हो जाएगा, दो का दो हो जाएगा और छः पाँच ग्यारह के एक हो जाएगा, छः पाँच ग्यारह के एक हो जाएगा, तीन एक चार हो जाएगा, बटा पाँच हो जाएगा। ठीक है? तो चार सौ बारह तो इसको हम कटा देंगे तो आ जाएगा लगभग बिरासी बाई थ्री सी, यानी हो जाएगा बिरासी टू सी, ये हो जाएगा थ्री, ये सही आपका उत्तर हुआ। आप चलिए <clears throat> ऑप्शन नंबर तो दो बन गया, अब तीन में चलिए। तीन में कहता है कि टी कितना दिया है? माइनस टेन, तो टी माइनस टेन का मतलब हो गया यहाँ नाइन गुणे माइनस दस बटा पाँच प्लस बत्तीस, तो पाँच दूना दस कट जाएगा, कट जाएगा तो नौ दूनी अट्ठारह हो गया, वो भी माइनस में प्लस बत्तीस में से घटा लीजिए, बारह में साठ गया चार और बारह में साठ गया दो में से एक, एक चौदह बचेगा, तो ये आपका सही उत्तर हो गया। अब ऑप्शन चार है तो चार बनाइए, ऑप्शन नंबर चार है, तीन बन गया, चार बनाइए। ऑप्शन नंबर चार में क्या दिया है, तो आपको यहाँ देखिए दिया हुआ है टीसी का मान आपका दो सौ बारह, तो दो सौ बारह यहाँ रख दीजिए ऑप्शन नंबर चार में, तो टीसी बराबर दो सौ बारह है तो दो सौ बारह रखिए, nine C by five plus बत्तीस, तो बत्तीस दो सौ बारह में माइनस बत्तीस हो जाएगा तो ये नाइन सी बाई फाइव बचेगा, तो बारह घटाएँगे तो कितना बच जाएगा जी, घटाइए तो माइनस करिए तो जीरो हो जाएगा, जीरो होगा कि नहीं, जीरो होगा, और यहाँ से दो से दो गया जीरो हो गया, इक्कीस से तीन गया तो अट्ठारह हो गया, इक्कीस से तीन गया तो अट्ठारह हो गया, और बराबर में नाइन सी बाई फाइव है। अब क्या करो, तिरछा तिरछी गुणा कर दो, या यहाँ से कटा सकते हो इसको, नौ दूनी अट्ठारह हो गया, तो यहाँ से हो जाएगा आपका बीस बराबर सी बाई फाइव, इसके नीचे ए करिए और गुणा कर दीजिए, तो सी बराबर हो गया आपका बीस पचे सौ डिग्री सेल्सियस, ये आपका सही उत्तर हो गया। अब क्वेश्चन नंबर हम पढ़ेंगे पाँच नंबर, क्वेश्चन नंबर पाँच देखेंगे, और क्वेश्चन नंबर पाँच में हम लोग जानेंगे कि कैसे आपको ये ऑप्शन एक दो तीन बनाना है। तो ऑप्शन एक में क्या कहता है उसको देखिए, कहता है एफ एक्स बराबर टू माइनस थ्री एक्स, और एक्स जो है आर में वो शामिल है, माने रियल नंबर यानी वास्तविक संख्या में है, और जीरो से बड़ा भी दिखा रहा है। तो यहाँ लिख सकते हैं एफ एक्स बराबर टू माइनस थ्री एक्स, और यहाँ एक्स बिलोंग टू आर, यानी एक्स जो है जीरो से बड़ा है। तो हम एफ एक्स को मान लेते हैं, माना एफ एक्स बराबर वाई, तो वाई ले लेते हैं, वाई बराबर हो जाएगा टू माइनस थ्री एक्स, ठीक है, वाई बराबर two x minus three x, two x minus three x. अब यहाँ जो मान आएगा, यहाँ जो मान रखा जाएगा, अब देखिए क्या आ रहा है।
अब यहाँ से क्या करते हैं कि यहाँ से थ्री को इधर लाते हैं तो थ्री एक्स इधर आएगा और वाई इधर जाएगा तो टू माइनस वाई हो जाएगा। तो यहाँ एक्स का मान निकालेंगे तो हो जाएगा two minus y by three, इतना हो जाएगा। तो क्या लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि x जो है जीरो से क्या है, बड़ा है। x क्या है, जीरो से बड़ा है। जब x zero से बड़ा है तो लिख सकते हैं two minus y by three भी किससे बड़ा है जी, जीरो से बड़ा है। और क्या लिख सकते हैं कि y से बड़ा आपका क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो जब y से बड़ा दो हो जाएगा तो लिख सकते हैं अतः अतः f का परिसर परिसर बराबर हो जाएगा माइनस इन्फिनिटिव टू, ये आपका आंसर हो जाएगा। सेकेंड वाला में चलिए ऑप्शन नंबर दो में, ये ऑप्शन नंबर एक था, ऑप्शन नंबर दो में चलिए। ऑप्शन नंबर दो में कहता है f x is equal to x square plus two दिया हुआ है इसमें, और इसमें कहता है x belong to R, same वही है। तो यहाँ आप इसको y ले लेते हैं, इसको y मान लेते हैं, यानी एफ एक्स बराबर y माना, तो हम y बराबर ले लेते हैं इसको, तो एक्स स्क्वायर प्लस टू, तो यहाँ हो जाएगा आपको टू को इधर ला लीजिए तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा y माइनस टू। तो x बराबर क्या हो जाएगा, under root y minus two. तब x बराबर इतना हो गया, तो हम इसको क्या, क्या लिख सकते हैं, जब ये x बराबर टू हो गया तो y, y लिख सकते हैं यहाँ कि y minus two less than और equal to zero, y less than equal to zero, यानी f का परिसर क्या हो जाएगा, f का परिसर, f का परिसर y बराबर हो जाएगा x y, y such that y belong to R और, और y लेस देन और इक्वल टू टू हो जाएगा। इसलिए f का परिसर, परिसर हो जाएगा आपका to infinitive, to infinitive. Option number तीन में चलिए, तो ऑप्शन नंबर तीन लिखिए, और ऑप्शन नंबर तीन में कहता है कि एफ एक्स बराबर एक्स है और एक्स एक वास्तविक संख्या है। तब वास्तविक संख्या है तो यहाँ आप लिख सकते हैं कि एक्स एक वास्तविक संख्या है, तो यहाँ लिखिए कि f x, f x, f x बराबर, एफ एक्स बराबर वाई बराबर एक्स या एक्स बराबर वाई। ठीक है, जब वास्तविक संख्या तो हो सकता है तो यहाँ एक्स बिलोंग टू आर लिख सकते हैं, एक्स बिलोंग टू आर, और क्या हो जाएगा, एक्स बराबर वाई भी हो जाएगा। इसलिए, इसलिए यहाँ लिख सकते हैं, इसलिए यहाँ लिख सकते हैं, इसलिए वाई बिलोंग टू आर, ये भी आर हो जाएगा। तो यहाँ एफ का परिसर क्या हो जाएगा, एफ का परिसर, परिसर क्या हो जाएगा? तो एफ का परिसर बराबर हो जाएगा आपका y such that y belong to R, ये हो जाएगा आपका, ये इतना बराबर हो जाएगा केवल आर, ठीक है, यही आपका आंसर हो गया।